नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। इस वक्त की बड़ी खबर इंडिया गठबंधन की मीटिंग से निकलकर सामने आ रही है। जी आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की वर्चुअल मीटिंग बुलाई गई थी और nitish kumar को जब संयोजक बनने के लिए ऑफर किया गया तो उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया है। उस संयोजक पद के लिए मना कर दिया है जिसके लिए वो काफी बेचैन थे। इतना ही नहीं, वह केवल बेचैन नहीं थे बल्कि उनकी पार्टी कई दिनों से, कितने महीनों से इस बात की लगातार मांग कर रही थी कि nitish kumar को संयोजक बनाया जाए, क्योंकि nitish kumar ने ही सबको इकट्ठा किया है और तभी जाकर यह गठबंधन बना है। तो आखिर nitish kumar ऐसे क्यों कर रहे हैं, आइए इस पे हम जानते हैं। सर बताइए, nitish kumar आखिर ये ठुकरा क्यों दिए प्रस्ताव?
देखिए, ये जो प्रस्ताव था, ये प्रस्ताव nitish kumar को मनाने के लिए था और nitish kumar की जो पार्टी थी वो पहले ही कह चुकी है कि nitish kumar तो निर्माता हैं, वो क्यों बनेंगे संयोजक। निर्माता हमेशा संयोजक से बड़ा होता है, तो संयोजक बनने वाली क्या बात है। लेकिन इधर का जो डेवलपमेंट हुआ, इधर दो तीन दिनों में राहुल गांधी की यात्रा बिहार से निकलने वाली है, बिहार आने वाले हैं, पूर्णिया कटिहार के इलाके में जाने वाले हैं, तो ऐसा लगा कि नीतीश को मनाया जाए। अगर नीतीश भड़केंगे तो फिर महागठबंधन में भी दिक्कत होगी बिहार में और इंडिया ब्लॉक को तो दिक्कत हो ही होगी। तो एक प्रयास किया गया कांग्रेस की तरफ से, बीच का रास्ता निकाला गया कि भाई आप संयोजक बन जाइए और खड़गे साहब को हम लोग अध्यक्ष बना देते हैं। तो इस लाइन पर कांग्रेस ने अपने खिचड़ी पकाई कि इस तरह से हम लोग nitish kumar को मना लेंगे। लेकिन nitish kumar तो मानने वाले इस पर है नहीं। देखिए, नीतीश की नज़र कहाँ है ये सब लोग जानते हैं। उस संयोजक बनाने के लिए उन्होंने इंडिया ब्लॉक नहीं बनाया, प्रधानमंत्री का चेहरा बनने के लिए उन्होंने इंडिया ब्लॉक बनाया। इसको समझने की जरूरत है। हम बार बार कह रहे हैं कि संयोजक पद वो कभी स्वीकार नहीं करेंगे। जैसा कि आपने अभी बताया कि उन्होंने इनकार कर दिया कि संयोजक हमको नहीं बनना है, तो ये पहले से ही बात थी। बहुत लोग जानते थे कि अगर इस तरह का प्रस्ताव अगर आएगा तो nitish kumar इसको कभी स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि वो बड़ा देख रहे हैं, वो प्रधानमंत्री का चेहरा बनने का सोच रहे हैं, आप उनको संयोजक बना रहे हैं, तो nitish kumar कैसे मानेंगे। दूसरी बात कि ममता बनर्जी ने इस बैठक में भाग लेने से साफ मना कर दिया। जब इतना बड़ा अलायंस का एक बड़ा पार्टनर अगर नहीं बैठक में आता है और उस बैठक में nitish kumar को संयोजक बनने की बात होती है, nitish kumar स्वीकार कर लेते हैं, तो मैसेज क्या जाएगा? मैसेज यही जाएगा कि इंडिया ब्लॉक एकजुट नहीं है, ममता बनर्जी बैठक में नहीं थी, उद्धव ठाकरे अपने व्यस्तता के कारण नहीं थे, शरद पवार बाद में जुड़े मीटिंग में। तो एक जो बात थी कि एकजुट है इंडिया ब्लॉक, वो तस्वीर आज की नहीं थी। आज की बैठक में स्वीकार अगर कर लेते तो फिर ये और फजीयत वाली बात हो जाती और केजरीवाल और तमाम लोग मिलके एक नया मुहिम शुरू कर देते। हो सकता है कि इंडिया ब्लॉक के, के अस्तित्व पर ही संकट आ जाता। तो एकदम क्लियर कट स्ट्रेटजी है nitish kumar की कि उनको बड़ा चेहरा चाहिए। अगर तैयार है बड़ा चेहरा देने के लिए कांग्रेस और तमाम पार्टियां तो वो मानेंगे, संयोजक के पद को मानने का स्वीकार नहीं है। क्योंकि देखिए, आज जो बैठक हुई मुख्यमंत्री निवास पर, हम लोग वहां पर थे, बैठक के आसपास ही थे, तो संजय झा थे मुख्यमंत्री के साथ, ललन बाबू थे, सब लोग थे। तो उस मीटिंग में जब गए थे, जब वर्चुअल मीटिंग हो रही थी तो नीतीश कुमार क्या कर रहे थे, तो ये लोग भी थे। इन लोगों ने ही बाहर आके बताया कि इस तरह का प्रस्ताव आया था मीटिंग में, लेकिन नीतीश कुमार ने उसको रिफ्यूज़ कर दिया कि हम ये नहीं बनने जा रहे हैं। तो क्लियर हो गया कि nitish kumar संयोजक नहीं बनने थे, जो होना था वही हुआ। जो मीडिया में एकदम हाइप बनाया जा रहा था कि संयोजक बना दिए जाएंगे, ये हो जाएंगे, ये होना ही नहीं था, ये केवल मीडिया की अपनी उपज थी।
सर, जैसे कि आप बता रहे थे कि ममता बनर्जी ने इस बैठक से दूरी बनाई है, तो क्या ममता बनर्जी nitish kumar के संयोजक बनाने पर भी उनको ऐतराज था क्या?
बहुत ऐतराज है, बहुत ऐतराज है। असली ऐतराज तो ममता बनर्जी को ही है। ममता बनर्जी का एकदम क्लियर कट लाइन है कि nitish kumar को संयोजक बनाने से कोई फायदा इंडिया ब्लॉक को नहीं होने वाला है। आप बेवजह लोकसभा का जो 24 का चुनाव है इसको नरेंद्र मोदी वर्सेस nitish kumar बना दीजिएगा और हम बुरी तरीके से हार जाएंगे। जो दूसरी बात है, जो दलित वोटरों की बात है, वो खड़गे का नाम क्यों आगे करते हैं? खड़गे का नाम इसलिए आगे करते हैं कि जो दलित वोटर है उसकी सिंपैथी बढ़े और बंगाल में भी जो दलित वोटर है वो टीएमसी को वोट दे। आखिर उनका अपना गेम प्लान है। वो कहती है कि nitish kumar को बनाने से बंगाल में हमको क्या फ़ायदा होगा, दक्षिण के राज्यों में क्या फ़ायदा होगा, उत्तर प्रदेश में क्या फ़ायदा होगा, महाराष्ट्र में क्या फ़ायदा होगा। तो ऐसे लोग को बनाइए जिससे फ़ायदा होगा। एक केवल नाम देने से, nitish kumar का बढ़ा देने से उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए आज की बैठक में वो नहीं थी, उनको भी पता था कि इस तरह का प्रस्ताव आएगा, तो फजीहत से बचने के लिए उन्होंने पहले ही कह दिया कि हमारा कार्यक्रम पहले से लगा हुआ है, हम नहीं जा सकते। वर्चुअल मीटिंग में लोग आ सकते हैं 5-10 मिनट निकाल के, लेकिन ममता बनर्जी ने मना कर दिया कि हम कभी इसमें नहीं जाएंगे, क्योंकि वो कभी नहीं चाहेगी कि nitish kumar कोई चेहरा बने। और आपको हम अंदर की बात भी बता देते हैं, कांग्रेस भी दिल से नहीं चाहती है कि nitish kumar को कोई बड़ा पद हम इंडिया ब्लॉक में दें। कांग्रेस के बहुत सारे नेताओं से बात होती है, ऑफ the record तो यही बोलते हैं कि कैसे दे दें, जिस तरह से अप्रोच रहता है nitish kumar का, ऐन मौके पर कहीं इधर उधर हो जाएंगे तो फिर तो इंडिया ब्लॉक ही सत्यानाश हो जाएगा, 24 का चुनाव ही चौपट हो जाएगा। तो एक बहुत भरोसा nitish kumar के नाम पर कांग्रेस का एक बड़ा तबका नहीं करता है, इसीलिए मजबूरी में आज ये प्रस्ताव दिया गया होगा, लेकिन उसको तो nitish kumar ने रिफ्यूज कर ही दिया।
सर, जब ममता बनर्जी नहीं मानी एक महज संयोजक बनाने को लेकर, और कांग्रेस जैसा कि आप बता रहे हैं कि कांग्रेस भी नहीं चाहती थी कि संयोजक बनाया जाए, तो अब जो nitish kumar संयोजक पद को ठुकरा दिए हैं और उम्मीद लगा के बैठे हैं कि वो प्रधानमंत्री के दावेदार बनेंगे, तो ऐसे में क्या उम्मीदें है उन कहीं से भी संभव है, एक प्रतिशत भी चांस है कि उनको ये ऑफर दिया जाएगा, उनको उम्मीदवार बनाया जाएगा?
यही तो खेल है ना, nitish kumar का खेल तो यही है। nitish kumar जो दोनों तराजू, जैसे हम बराबर हर पूरा में कहते हैं कि दोनों तराजू पे रखते हैं, किस पर पल्ला भारी रखना है, तो nitish kumar को तो एक मौके की तलाश तो है ही ना भाई कि आप हमको ज़्यादा से ज़्यादा सीट दीजिए, अब देखिए, अभी कल की ही बात है, माले ने कहा कि सत्रह सीट पर दावा जो कर रहे हैं जनता दल यूनाइटेड के लोग, वो गलत दावा कर रहे हैं, उनको उतनी सीटें नहीं मिलनी चाहिए, हमको पाँच सीटें मिलनी चाहिए। वो जब भाजपा के साथ थे तब लड़े थे सत्रह में, अब गंगा में बहुत पानी बह चुका है, अब पहले वाला हाल नहीं है, माले मजबूत हुई है, हमको पाँच सीट चाहिए। तो एनडीए के भीतर ही विरोध शुरू हो, ये महागठबंधन के भीतर ही विरोध शुरू है। अब माले ने खुल के कहा कि सत्रह सीट हम किसी भी हालत में नीतीश कुमार को नहीं मिलना चाहिए। तो नीतीश कुमार जो दबाव की राजनीति करते हैं वो यही ना है भाई कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा सीट मिले, लोकसभा में भी विधानसभा में भी हमको पीएम पद का चेहरा आप घोषित करिए, नहीं तो हम कोई भी डिसीजन लेने के लिए स्वतंत्र हम ले सकते हैं। तो ये अपना खेल खेलते हैं। जो आज की बैठक हुई ये दबाव की राजनीति के तहत ही ये बैठक हुई, वो असर किया दबाव की राजनीति, और कांग्रेस को मजबूरन जो है ये वर्चुअल मीटिंग आज बुलानी पड़ी, जो हुआ, लेकिन बहुत ज़्यादा नतीजा इसका निकला नहीं। नीतीश कुमार ने रिफ्यूज किया कि हम संयोजक नहीं बनेंगे।
सर, सियासी गलियारे में इस बात की भी चर्चा चल रही है कहीं ना कहीं कि नीतीश कुमार शायद एनडीए के साथ जा सकते हैं। अब नीतीश कुमार संयोजक के पद से सीधा इनकार कर दिए, अब ऐसे में भाजपा का क्या स्टैंड होगा? भाजपा क्या सोच,
देखिए, भाजपा का स्टैंड तो हम लोग बार बार कर रहे हैं। भाजपा ने अपनी लाइन खींची हुई है कि अगर नीतीश कुमार को आना है तो उनको सीएम का पद छोड़ना होगा, तभी हम नीतीश कुमार के साथ कोई बात करेंगे। एकदम बहुत क्लियर कट लाइन है और भाजपा इसी लाइन पर बात करेगी। हम पहले हाँ
भाजपा भा, भाजपा को उम्मीदें होंगी अब कन्वेनर पर जब इनकार कर दिए हैं कि सोच रही होगी कि शायद इधर आएंगे।
नहीं, भाजपा का जो प्रो, प्रपोजल जाना था वो जा चुका है। अभी संयोजक पद भाजपा भी जानती है कि संयोजक पद नीतीश कुमार लेने वाले नहीं है, वो जानते हैं। देखते हैं ना, बोलते हैं सुशील मोदी कि मुंशी का पद क्यों लेंगे नीतीश कुमार, सम्राट चौधरी क्या बोलते हैं, संयोजक बन जाए कुछ बन जाए क्या फर्क पड़ता है। तो भाजपा की लाइन एकदम क्लियर है कि नीतीश कुमार को सीएम का पद छोड़ना होगा, उसके बाद ही हम कोई बातचीत करेंगे। अगर कोई तालमेल होगा तो मुख्यमंत्री भाजपा का होगा, तभी गाड़ी आगे बढ़ेगी, वरना गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। तो अगर देखिएगा, अगर कोई बातचीत भी होगी, कोई सिलसिला बनेगा भी अगर भाजपा के साथ खरमास के बाद, जिसकी उम्मीद है, सत्ताईस को प्रधानमंत्री भी आ रहे हैं, बहुत सारे नेताओं से उनको मिलना है, तो ये उसी समय तय होगा कि क्या होगा। लेकिन भाजपा की लाइन क्लियर है कि नीतीश कुमार को सीएम पद छोड़ना होगा, तभी कोई तालमेल होगा। फिलहाल नीतीश कुमार देख रहे हैं, चीज़ों को भाप रहे हैं कि हमको किधर रहना है, किधर हमको फ़ायदा है, कैसे पार्टी बचेगी, पार्टी मजबूत होगी। लेकिन आज का जो डेवलपमेंट हुआ इससे साफ है कि इंडिया ब्लॉक में सब चीज़ ठीक नहीं है, चाहे वो संयोजक का पद हो। अब देखिए, संयोजक पद इनको दिया जाने का प्रस्ताव था और अध्यक्ष खड़गे जी को बनाया जा रहा था, तो नीतीश कुमार अब खड़गे जी के अंडर कैसे काम करेंगे? तो बहुत सारी चीज़ें हैं, किंतु परंतु लग जाता है तो नीतीश कुमार का गुस्सा अपने हिसाब से आगे बढ़ जाता है। तो नीतीश कुमार ने उसको रिफ्यूज किया है। आपकी खबर है, बड़ी खबर आप दे रहे हैं कि नीतीश कुमार ने रिफ्यूज कर दिया है संयोजक का पद। अब इंडिया ब्लॉक में लगता है कि खरमास के बाद जो सीट शेयरिंग वाला मामला है उस पर बात होगी, लेकिन माले का जो अप्रोच आ गया कि सत्रह सीटें जदयू का नहीं बनता है, तो सीटों को लेकर भी एक नया विवाद अब इंडिया ब्लॉक में आएगा, महागठबंधन में आएगा। अब लालू प्रसाद की भूमिका अब बहुत ही अहम हो जाती है कि लालू प्रसाद इस रायता को कैसे करेंगे। पंद्रह तारीख को उनके यहाँ भोज है दही चूड़ा का। उस दही चूड़ा में कितना मिठास वो महागठबंधन में फैला सकते हैं, इस पर नज़र है सब लोगों की।
तो देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की तरफ से नीतीश कुमार को संयोजक का पद ऑफर किया और उन्होंने ठुकरा दिया। हालांकि इस बात की चर्चा पहले से भी थी कि वह इतनी आसानी से संयोजक पद को स्वीकार नहीं कर पाएंगे, लेकिन ऐसे में अब बड़ा सवाल है कि एक तरफ नीतीश कुमार के मन में यह चीजें चल रही हैं कि नीतीश कुमार कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ वहीं इंडिया गठबंधन के और जितने सहयोगी दल हैं वह कहीं से भी यह चांस नहीं बनता है कि इस पर वह अपनी स्वीकृति देंगे। ऐसे में अब नीतीश कुमार क्या करेंगे यह तो खरमास के बाद पता चलेगा, क्या वह एनडीए में जाएंगे या फिर नीतीश कुमार फिर कांग्रेस से बातचीत करेंगे या लालू यादव उनको समझाने की कोशिश करेंगे। जो भी आएगा आने वाले समय में आपको पता चलेगा, लेकिन फिलहाल इस वक्त इतना ही और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।